Radhe Radhe to everyone. तो आज हम लोग बात करेंगे on the topic human society और Animal Society. जैसे कि आज के टाइम में करप्शन बढ़ रही है, हम ह्यूमन बीइंग्स जो हैं वो भक्ति के सही मतलब को नहीं समझ पा रहे, पर ऐसा क्यों? अकॉर्डिंग टू श्रीमद् भागवतम, श्रीमद् भागवतम के 12.2.1 श्लोक में कहा जाता है कि जैसे जैसे कलयुग का प्रभाव हमारे ऊपर हावी होगा, वैसे वैसे हमारे अंदर से सच्चाई, क्लीनिनेस, भक्ति, चीज़ों को समझने की शक्ति, हमारी लाइफ की एज सब कुछ शॉर्ट हो जाएगी। और यही कुछ चीज़ें थी जो ह्यूमन बीइंग्स को, मनुष्य को जो है वो एनिमल्स से, जानवरों से अलग करती थी। यही वो चीज़ें थी। और जैसे जैसे कलयुग का प्रभाव पड़ रहा है, वैसे वैसे ये सब चीज़ें जो है वो कम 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 और कम हो जा रही हैं। एग्जाम्पल हम ले सकते हैं एक डॉग से। एक डॉग नहीं समझ सकता कि what is the importance of Shrimad Bhagavad Gita and Shrimad Bhagavatam in our lives. क्या इम्पोर्टेंस है भगवद गीता और श्रीमद् भागवतम की हमारी लाइफ में? वो नहीं समझ सकता कि श्रीमद् भगवद गीता हमारी लाइफ का मैनुअल है, हमें उससे सीखना है कि हमें अपनी लाइफ कैसे फॉलो करनी है, अपनी लाइफ कैसे चलानी है, हमारी लाइफ के क्या रूल्स होने चाहिए। जैसे कि एक एनिमल रिलीजियस बातों को करने में बिल्कुल इंटरेस्टेड नहीं होता, वैसे ही आज के टाइम में हम लोग हो बैठे हैं। हम लोगों के अंदर से इंसान मरता ही जा रहा है, मर रहा है इंसान। हम दूसरों की फीलिंग्स को नहीं समझ रहे, वो क्या सोचते हैं, क्या करना चाहते हैं, हम दूसरों की फीलिंग्स को नहीं समझना चाहते। हम दूसरों को बद से बदतर तरीके से ट्रीट करते हैं। हमारा ईगो, हमारा एटीट्यूड, हमारा पैसे का घमंड, ये सब कुछ हमें ले डूबता है, लेकिन फिर भी हम ये चीज़ें करना नहीं छोड़ते। हम दूसरों को जो है वो ज़ीरो, अपने सामने ज़ीरो समझते हैं और बद से बदतर ट्रीट करते हैं। क्या हम एनिमल्स की तरफ नहीं जा रहे? Is this society is not becoming an animal society? क्या ऐसा नहीं हो रहा है? और इस चीज़ से हम बाहर कैसे निकले? कैसे हम अपने सोसाइटी को फिर से ठीक कर सकते हैं? How is it possible? ये तभी पॉसिबल है जब हम लोग खुद का कनेक्शन भगवान से कराएं, अपने ईगो को, एटीट्यूड को, घमंड को, अपने अंदर की सारी नेगेटिव चीज़ों को सबसे पहले पहचानें, फिर उनके ऊपर वर्कआउट करें कि कैसे हम इन चीज़ों को खुद से दूर रख सकते हैं और सिर्फ प्रेम से किसी से भी बात कर सकते हैं। एक्चुअली में हम लोगों को श्रीमद् भगवद गीता, श्रीमद् भागवतम को समझना होगा।
अपने शास्त्रों की टीचिंग्स को अपनी लाइफ में यूज़ करना होगा। तभी हम इस वर्ल्ड से, ये जो मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड है जिसने हमें ऐसे जकड़ के रखा हुआ है, पकड़ के रखा हुआ है, इससे बाहर निकल सकते हैं। हमें समझना होगा कि भगवान हमें क्या सिखा कर गए हैं इस धरा पर आकर, मृत्यु लोक में आके भगवान हमें क्या क्या सिखा कर गए, हमें समझना होगा। और जब हम इस बात को समझेंगे तब हम अपनी सोसाइटी को एक Animal Society बनाने से रोक सकते हैं और अपने कंट्रोल में ला सकते हैं। कैसे? अपनी इंद्रियों को कंट्रोल करके, अपने नेगेटिव थॉट्स को कंट्रोल करके, दूसरों के हेल्प करके, दूसरों को समझ कर कि हम ऐसा कर सकते हैं। तभी हम श्रीमती राधिका रानी, हमारे प्यारे से कान्हा जी को मुंह दिखाने के लायक होंगे जब भी हम उनसे मिलेंगे। हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। Thanks for watching.